तो ये है Darjeeling का सबसे फेमस मार्केट जो कि मॉल रोड। जैसे कि आप समझ सकते हैं दिल्ली का कनॉट प्लेस है, पापा की परी के लिए एकदम फेमस है। उसी तरीके से Darjeeling का ये बहुत ही फेमस जो कि मॉल रोड मार्केट है और यहाँ पर काफी क्राउड आपको देखने को मिल जाती है। इवनिंग टाइम में आपको ज्यादा क्राउड देखने को मिलेगी और मार्केट जो काफी अच्छा भी है। जैसे वहां पर दिल्ली में आप देखते हैं काफी हाई प्रोफाइल के मार्केट वहां पर है, शोरूम सब है। उसी तरीके से यहाँ पर भी आपको हाई प्रोफाइल के शोरूम सब ब्रांडेड कंपनी के यहाँ पर आपको शोरूम देखने को मिल जाते हैं। जगह कम है, छोटी है, उसी हिसाब से यहाँ पर क्योंकि पहाड़ी इलाके में आपको देखने को मिलता होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लाइन से आपको पापा की परी भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। जिस तरीके से आप लोग देखते होंगे शॉर्ट वगैरह वहां पर बनाते हैं दिल्ली के कनॉट प्लेस सीपी में, उस सेम टू सेम आप समझ सकते हैं दोनों को एक दूसरे से। और काफी अच्छी अच्छी यहाँ पर शॉप है। और यहाँ पर जबकि Darjeeling अगर आप आते हैं तो टी का भी शॉप आपको यहाँ पर ज्यादा देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ पर 70 से 80% आपको सिर्फ लेडीज ही देखने को मिलेगा, और क्योंकि उसकी मार्केट ज्यादा है, उसी का शॉप वगैरह ज्यादा है, जेंट्स का भी है थोड़ा बहुत, लेकिन ज्यादा फेमस है लेडीज के लिए क्योंकि यहाँ पर घूमने फिरने का काफी सहूलत है। और आगे अगर आप जाते हैं चौरास्ता पर निकल जाते हैं तो वहां पर बैठने का भी इंतजाम है। और शाम को इधर आते हैं Darjeeling, कभी भी घूमने फिरने के लिए आप आते हैं तो इवनिंग टाइम जो आपका होनी चाहिए वो Darjeeling के चौरस्ता मॉल रोड मार्केट को कवर करने के लिए, घूमने फिरने के लिए आप शाम को लगभग तीन साढ़े तीन बजे के करीब आइए और छः सात बजे यहाँ से आराम से शॉपिंग वगैरह करके घूम फिर के यहाँ से जा सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि Darjeeling की मार्केट कैसी होती है और सबसे बेस्ट मार्केट आपको इस वीडियो में देखने को मिलता, क्योंकि बहुत ही लोग जानने की एक कोशिश करते हैं कि Darjeeling पहाड़ी इलाका है तो वहाँ पर लोग कैसे रहते हैं, कैसी मार्केट होती है। तो इस वीडियो में आपको पूरा देखने को मिल जाएगा Darjeeling की सबसे फेमस, सबसे मशहूर मार्केट जो कि मॉल रोड काफी फेमस है Darjeeling का। और यहाँ पर जैसे कि आपको देखने में लग गया होगा कि बहुत ही ये एरिया जो है बहुत ही मतलब भीड़ भाड़ वाला एरिया है। यहाँ पर काफी लोगों का आना जाना होता है, किसी भी रीजन से शॉपिंग करने के लिए हो या घूमने फिरने के लिए हो, हर तरीके से आप यहाँ पर आ सकते हैं। और टूरिस्ट लोग भी यहाँ पर काफी आते हैं क्योंकि ये सबसे फेमस जगह है और काफी खूबसूरत जगह भी है। यहाँ पर शाम को अगर आना चाहते हैं तो आप आए। और ये जो कि Darjeeling का फेमस जो कि क्लॉक टावर जो कि वॉच टावर है, आप यहाँ पर इसी रोड में देखने को मिलेगा, मॉल रोड रोड में। फिलहाल हम लोग और हमारे साथ मैं हूँ और हमारे साथ मलिक सर है, तो दोनों यहाँ Darjeeling के टूर पर आए हुए हैं और यहाँ पर हम लोग घूम फिर रहे हैं।
और मैं आपको कोशिश करता हूँ कि हर चीज़ Darjeeling की छोटी से छोटी चीज़ आपको दिखाने की। तो यहाँ से क्लॉक टावर जो है, और क्लॉक टावर से हम लोग थोड़ा सा मतलब मॉल रोड आगे की तरफ चलेंगे चौरास्ता के साइड में, तो उधर आपको भीड़ भाड़ काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत चीज़ देखने को मिलेगा। और Darjeeling की क्या क्या चीज़ फेमस है वो भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। तो जैसे देख सकते हैं कि ठंड वगैरह का यहाँ पर मौसम हमेशा रहता है एनी टाइम, तो ठंड का कपड़ा वगैरह आप ज़रूर लेकर आएँ। हर वीडियो में मैं बताने की कोशिश करता हूँ। और ये एक रास्ता नीचे की तरफ जाती है और मैं ऊपर की तरफ हूँ। सामने देखिए उसमें समय भी लग, आपको देखने को मिल होगा घड़ी में। तो ये मॉल रोड का पूरा लोकेशन आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। फिलहाल मॉल रोड से अगर आप आते हैं तो ऊपर चले आते हैं, ऊपर से नीचे आते हैं। और ये इधर छोटी वाली गाड़ी आपको देखने को मिलेगा, और टाटा की या महिंद्रा की जो भी कंपनी की गाड़ी हो छोटी, ज़्यादातर यह टाटा सोमो गाड़ी चलती है, शेयरिंग में हो या रिजर्व में हो, किसी भी तरीके से, क्योंकि पहाड़ी इलाके में जगह कम होता है, इसलिए छोटी गाड़ी ज़्यादातर पसंद की जाती है। छोटी गाड़ी कहीं भी आसानी के साथ चली जाती है, जैसे कि आपको देखना मिल रहा होगा। और ये मॉल रोड का मैं दिखा रहा हूँ। और इसी तरीके से आपको रोड वगैरह, घर वगैरह दोनों साइड में देखने को मिलेगा। लगभग तीन चार मंजिल का खूबसूरत खूबसूरत घर होता है। और पहाड़ी इलाका आपको पता ही बहुत ही कंजेस्टेड होता है। यहाँ पर लोग कैसे कैसे रहते हैं वो भी मैं आपको दिखा चुका हूँ और आगे भी दिखाने की कोशिश करूंगा। और ये टैक्सी स्टैंड है, इसी तरीके से हर जगह टैक्सी स्टैंड आपको देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ से टैक्सी वगैरह हायर कर सकते हैं कहीं भी जाने आने के लिए। फिलहाल मैं आगे की तरफ बढ़ रहा हूँ। और सफाई के मामले में अगर बात करते हैं तो काफ़ी खूबसूरत है, गंदगी वगैरह कुछ ज़्यादा नहीं सड़कों पर आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल मैं Darjeeling का बात कर रहा हूँ, Darjeeling में मैं अभी घूम फिर रहा हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि आपको भी देखने को मिला होगा, रोड वगैरह काफ़ी साफ सुथरा साफ देखने को मिल रहा होगा। तो ये मॉल रोड का पूरा एरिया आता है। मॉल रोड पे मार्केट वगैरह, इसी तरह फुटपाथ पे मार्केट लगती है, जैसे कि और जगह बम्बई, मुंबई में, दिल्ली में, बड़े बड़े शहरों में फुटपाथ पे मार्केट लगती है। उस तरीके से इस पे भी आपको थोड़ी बहुत मार्केट देखने को मिलेगी फुटपाथ पे। और मैं और मलिक सर हम लोग काफ़ी इंजॉय के लिए निकले हुए हैं शाम को। जैसे कि आपको मैंने बताया कि जब भी अगर आप Darjeeling tour पे आते हैं तो शाम के समय, मतलब इवनिंग समय, इवनिंग के टाइम आप मॉल रोड को कवर कर सकते हैं, मॉल रोड के लिए घूम सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत चीज़ देखने को मिलेगा। तो उसी को देखने के लिए मैं यहाँ पहुँच चुका हूँ। यहाँ पर होटल वगैरह देखने को मिलेगा। कुछ यहाँ पर सेल्फी पॉइंट बनाया गया है, तो अगर इधर आते हैं तो आप यहाँ से फोटो वगैरह निकाल सकते हैं। सबसे बड़ी क्या बात यह है कि मौसम यहाँ बहुत ही खूबसूरत आता है। के एफ सी का आपको यहाँ पर ब्रांड, उसका ब्रांच देखने को मिल जाएगा। मौसम में अपना जैकेट डाले एक और निकल के, कोई गर्मी वगैरह नहीं, पसीने का कोई झंझट नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। और मौसम एकदम सुहाना है, निकलिए और अपना घूमते रहिए, एंजॉय करते रहिए। अगर शॉपिंग करना है तो शॉपिंग कीजिए, जहाँ जाना है वहाँ जाइए, फिर घूम कर अपने जगह वापस आ जाइए। फिलहाल मैं आपको बारीकी के साथ जो कि मॉल रोड है और उस यहाँ पर मैं भी घूम रहा हूँ और मैं अपनी नंगी आंखों से भी घूम रहा हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि अपने वीडियो के माध्यम से आपको भी दिखाने की सही से कोशिश करूँ, ताकि अगर आप ना आ सके तो मेरे वीडियो के माध्यम से Darjeeling का पूरा टूर कर सकते हैं। Darjeeling की हर छोटे बड़े जगह को, शहर को, सिटी को देख सकते हैं, कौन सी जगह क्या क्या चीज़ आपको देखने को मिल सकती है। कुछ इस तरीके का मार्केट वगैरह, मार्केट के मामले में बात करते हैं तो बहुत ही अच्छी अच्छी मार्केट यहाँ पर है, शोरूम वगैरह, जैसे कि मैंने आपको बता रखा है कि जैसे एग्जाम्पल मैंने दे रखा कि दिल्ली का कनॉट प्लेस सीपी, उसी हिसाब से आप इसको समझ सकते हैं Darjeeling के हिसाब से, क्योंकि बहुत ही छोटा जगह है और पहाड़ी इलाका है। उस हिसाब से यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत चीज़ है। कपड़े वगैरह का शॉपिंग यहाँ कर सकते हैं, क्योंकि ठंड मौसम यहाँ होती है हमेशा। तो इधर आप आते हैं तो ठंडी का कपड़ा वगैरह आपको अच्छे अच्छे प्राइस में यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं लेडीज हो जेंट्स हो, फिलहाल अभी सामने लेडीज का ज़्यादा देखने को मिल रहा होगा क्योंकि ये ज़्यादा मार्केट उसी के लिए है। और हमारे मलिक सर धीरे धीरे कदमों से अपने <laughs> आगे बढ़ रहे हैं और वो अपनी नंगी आंखों से देख रहे हैं, कैप्चर कर रहे हैं कि कहाँ पर कौन सी चीज़ है। मैं तो वीडियो बनाने में मसरूफ़ हूँ। तो चलिए यहाँ पर गिफ्ट हाउस भी आपको देखने को मिला, कुछ गिफ्ट वगैरह लेना चाहते हैं तो वहाँ आप यहाँ से ले सकते हैं। और यहाँ का जो स्पेशल है, ये जो मलिक सर देख रहे हैं बच्चों के लिए खेलने के लिए, यह बहुत अच्छी चीज़ है, तो यहाँ से भी ले सकते हैं। बहुत चीज़, सारी चीज़ मिलती रहती है। यहाँ पर टी शॉप है जो कि Darjeeling की बहुत फेमस है। आप कहीं भी जाते हैं तो टी शॉप आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर आप Darjeeling आते हैं तो एक यहाँ की निशानी है, तो टी ज़रूर घर लेकर जाए और अच्छी क्वालिटी का टी लेकर जाए तो ज़्यादा अच्छा रहा, क्योंकि इस जगह पर आए Darjeeling, मिरिक या पहाड़ी इलाके में, तो इधर टी का फैक्ट्री होता है, टी का इधर खेती होता है, तो टी ज़रूर यहाँ से लेकर जाए। फिलहाल अभी हम लोग पहुँच चुके हैं चौरास्ता। यहाँ पर मतलब चौरास्ता इसका नाम है, चारों साइड से यहाँ पर रास्ता है, इसलिए इसका चौरास्ता नाम है। और यहाँ पर बहुत ही अच्छा एक्टिविटी की जाती है, जैसे हॉर्स राइडिंग यहाँ पर कर सकते हैं, तो भी अगले वीडियो में हो सकता है दिखाऊंगा। फिलहाल मैं आपको यहाँ पर देखिए पुलिस स्टेशन Darjeeling यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर फाउंटेन वगैरह भी बनाया गया है, जैसे आप सामने देख सकते हैं। फिलहाल इस फाउंटेन को बंद किया गया है और यह सामने ऊपर जाने का रास्ता है। यहाँ पर आप बैठ भी सकते हैं अपने फैमिली फ्रेंड दोस्त के साथ, यहाँ पर बैठिए, एंजॉय कीजिए। मौसम एकदम सुहाना होता है और एंजॉय कीजिए, क्योंकि शाम को लोग अपने रूम से घर से निकलते हैं एंजॉय करने के लिए, बहुत ही मजा आएगा यहाँ पर आते हैं तो एंजॉय कीजिए। और यहाँ पर जो चाय का जो है आनंद जरूर लीजिएगा, वो भी मैं आपको आगे दिखाने की कोशिश करूंगा कि आप यहाँ पर चाय वगैरह टी वगैरह कैसे ले सकते हैं। फिलहाल मैं कुछ मार्केट वगैरह मैं खुद भी देख ले रहा हूँ और आपको भी दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो आपके टूर में ये जरूर होनी चाहिए जो कि चौरास्ता Darjeeling का जो मॉल रोड है वो। और यहाँ पर देखिए टी वगैरह, यहाँ पर ज्यादातर लेडीज ही चाय बेचती है, कोई शर्म वाली बात नहीं है। हर जगह आपको लड़की हो या कम उम्र की हो या ज्यादा उम्र की हो, वो चाय बेचते हुए आपको दिख जाएगी, कोई शर्म वाली बात नहीं है। अच्छा खासा इनकम भी कर लेती है। और यहाँ पर अगर आते हैं Darjeeling में तो ये जो ग्रीन टी होता है, जो लेमन टी, वो ज़रूर ट्राई करें। यहाँ की बहुत ही स्पेशल चाय होता है और ठंड के मौसम में अगर चाय पीजिए तो आपको ठंड भी कम लगेगी, अंदर से गर्म हो जाइएगा, अंदर से गर्मी पैदा हो जाएगी। तो फिलहाल हम लोगों ने दो कप लिया, एक मेरा है, एक मलिक सर का है। तो यहाँ की चाय बहुत फेमस है। तो आप लोग भी अगर इधर आए चौरस्ता या किसी भी Darjeeling के जगह पर आए तो यहाँ की चाय बहुत ही फेमस है। मैं ट्राई कर रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।